स्वागत है आपका टुडे Current Affairs में। शुरू करते हैं आज का प्रश्न। तीन ट्रिलियन का बाजार पूंजीकरण पार करने वाली दुनिया की दूसरी कंपनी कौन बनी है? ए माइक्रोसॉफ्ट, B Tesla, C Apple, D TCS. Answer A माइक्रोसॉफ्ट। Explanation. दिग्गज टेक्नोलॉजी कंपनी माइक्रोसॉफ्ट का बाजार पूंजीकरण तीन ट्रिलियन डॉलर को पार कर गया है। माइक्रोसॉफ्ट आईफोन निर्माता कंपनी एप्पल के बाद यह आंकड़ा छूने वाली दूसरी कंपनी है। फिलहाल एप्पल दुनिया की सबसे मूल्यवान कंपनी है। अगला प्रश्न।
उस भारतीय क्रिकेटर का नाम क्या है जिसने 2023 में ICC वनडे प्लेयर ऑफ द ईयर का पुरस्कार जीता? A Rohit Sharma, B विराट कोहली, C Hardik Pandya, D Shikhar Dhawan. Answer B विराट कोहली। Explanation. विराट कोहली ने आईसीसी अवार्ड्स 2023 में वनडे मेंस प्लेयर ऑफ द ईयर का पुरस्कार जीता है। ये चौथी बार है जब उन्होंने ये सम्मान प्राप्त किया है, पहले 2012, 2017 और 2018 में। अगला प्रश्न।
हाल ही में किस देश की सरकार ने 22 जनवरी को अयोध्या रामदिवस घोषित किया है? ए साउथ अफ्रीका, बी रूस, सी कनाडा, D Japan. Answer C कनाडा। Explanation. कनाडा ने 22 जनवरी को अयोध्या रामदिवस घोषित करने का फैसला किया है। कनाडा की तीन नगर पालिकाओं ने 22 जनवरी को अयोध्या राम मंदिर दिवस घोषित किया है। अगला प्रश्न।
राष्ट्रीय बालिका दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? ए 1 जनवरी, बी 10 फरवरी, सी 24 जनवरी, डी 15 अगस्त। आंसर सी 24 जनवरी। एक्सप्लेनेशन। 24 जनवरी 1966 को इंदिरा गांधी ने महिला प्रधानमंत्री के तौर पर शपथ ली थी, इसलिए 24 जनवरी को भारत में राष्ट्रीय बालिका दिवस के रूप में मनाया जाता है। इसका उद्देश्य भारत में लड़कियों को सहायता और अवसर प्रदान करना है। अगला प्रश्न।
हाल ही में किसने मुक्केबाजी से संन्यास की घोषणा की है? A Lovlina Borgohain, B Nikhat Zareen, C Deepak Hooda, D Mary Kom. Answer D Mary Kom. Explanation. Mary Kom ने अपनी उम्र का हवाला देते हुए संन्यास का ऐलान किया है। मैरी कॉम मुक्केबाजी इतिहास में छह वर्ल्ड चैंपियनशिप के खिताब पर कब्जा करने वाली पहली महिला मुक्केबाज हैं। पांच बार की एशियाई चैंपियन, 2014 एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाली भारत की पहली महिला मुक्केबाज थी।